यह है वंदे भारत एक्सप्रेस का मॉडल। यह मॉडल अपने आप में खास है। खास इसलिए है क्योंकि यह रेल भवन के प्रांगण में है। आप यहाँ पर रेल भवन देख सकते हैं। रेल भवन यानी वो जगह जहाँ से रेल मंत्रालय के तमाम आला अफसर यहाँ पर पूरे रेल को कंट्रोल करते हैं। खुद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव यहीं पर बैठते हैं और यहाँ पर आज हम आपको क्यों लेकर आए हैं, इसलिए लेकर आए हैं क्योंकि इस तरह का जो इंजन है या इस तरीके की जो ट्रेन है उसका मॉडल देखने के लिए कई बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं। क्योंकि वंदे भारत की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं भारतीय रेलवे का चेहरा पूरी तरीके से बदलने का काम चल रहा है। देश के अलग-अलग हिस्सों में ट्रेनें चलाई जा रही हैं। अब तक की बात करें तो पंद्रह वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों की सेवाएं शुरू की जा चुकी हैं और यहाँ पर हूबहू उसी तरह का पूरा का पूरा मॉडल मौजूद है। आइए हम आपको अंदर ले चलते हैं कि आखिरकार इस ट्रेन के अंदर क्या है, किस तरीके की दिखती है, क्योंकि कई बार हमने आपको ओरिजिनल ट्रेन दिखाई है कि किस तरह की यह ट्रेन है, लेकिन आज हम आपको एक बार फिर से मॉडल दिखा रहे हैं। ये मॉडल आपको हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि राजधानी के कुछ बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से जो बच्चे हैं वो इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं या इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ हमारे साथ बच्चे मौजूद हैं, आइए उनसे सीधा सीधा बात करते हैं। क्या नाम है बेटा आपका?
Madhav.
Madhav, यहाँ पर आए आप, आपको अंदर से क्या लगा?
I am feeling really proud to come here because school giving for me this opportunity to come here. This train is really good and all facilities are really good and comfortable to all of us.
किस क्लास में पढ़ते हैं आप?
Ninth.
तो नाइन्थ के बच्चे हैं और यहाँ पर कुछ और लोग हैं, आइए उनसे पूछते हैं। आप का क्या नाम है?
My name is Akshay Verma.
पीछे क्यों हट रहे हैं?
My name is Akshay Verma and I'm really happy to be in this train. I'm feeling very proud of this of India because it has now advanced so much in railways and a- any other field.
आप क्या सोचते हैं?
अ, मैं ये सोचता हूँ कि हमारे देश ने एक सेमी स्पीड ऐसी एक ट्रेन निकाली है और आज के आधुनिक देशों से मुकाबला करने के लिए इतनी अच्छी ट्रेन निकाली है, तो मुझे अपने देश पर बहुत गर्व है।
तो यहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि ये गर्व का मौका है और यहाँ पर एक छोटा सा मॉडल है, जिस तरीके से इंजन होता है या हम कह सकते हैं लोको पायलट केबिन होता है, उसी तरह का ये लोको पायलट केबिन है। यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके का ये लोको पायलट केबिन है और यहाँ पर बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। क्या नाम है बेटा आपका?
तथा है।
जब आप अंदर आए और उसके बाद आपको अंदर से क्या लगा?
बहुत अच्छी फीलिंग I because यहाँ की जो टेक्नोलॉजीज़ और यहाँ पे जो दिखाई गई है वो काफ़ी डेवलप्ड है बाकी ट्रेन्स के अकॉर्डिंग। जो हम रेगुलर ट्रेन्स जो हम यूज़ करते हैं जाने के लिए यहाँ से वहाँ स्टेट, तो उनके उनकी तुलना में कंपैरिजन में ये काफ़ी अच्छे है।
क्या नाम है आपका?
तथाय।
आपका क्या नाम है बेटा?
अपराजिता।
तो अपराजिता, आपको लगता है कि ये ट्रेन बिल्कुल अलग है,
हाँ, ये बहुत साफ़ भी है और बाकी ट्रेन्स के मुकाबले बहुत अच्छी भी दिख रही है तो फिर हम ज़रूर रिकमेंड करेंगे इसे।
अच्छी दिख रही है? तो किस तरीके से अच्छी दिख रही है? अब जो इस समय ट्रेनें चल रही हैं, दूसरी ट्रेनें, उनके मुकाबले अलग कैसे है?
ये बहुत साफ इसमें बहुत साफ़ सफाई है और यहाँ पे पायलट्स की जगह भी बहुत ज़्यादा है कि वो अगर कोई भी आए तो फिर वो बैठ सके।
तो यहाँ आप समझिए, जो इस समय ट्रेनें चल रही हैं, यानी वंदे भारत के अलावा अगर हम बात करें तो उसका जो पायलट केबिन होता है वो इस तरह का नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर अच्छी खासी जगह है। दूसरी बात यह है कि एसी केबिन है और एक ही जगह बैठकर पूरी ट्रेन को कंट्रोल किया जाता है। और यहाँ पर बैठे-बैठे आप देख सकते हो कि पूरी ट्रेन में जगह-जगह क्या हो रहा है। कुछ और बच्चे हैं, उनसे भी हम बात करना चाहेंगे। क्या नाम है आपका?
तन्वी पांचाल।
तो आप कभी वंदे भारत में चले हैं कि मॉडल ही देख रहे हैं?
मॉडल देख रही हूँ मैं फर्स्ट टाइम।
तो चलेंगे आप जल्दी?
Sure yes.
तो आपको लगता है कि और बच्चों को भी चलना चाहिए?
हाँ जी, ये बहुत ज़्यादा अच्छी डेवलपमेंट है Indian Railways में like it's very first time कि इतनी अच्छी डेवलपमेंट Indian Railways में आई है and it is very good so we should experience this.
बेटा आप क्या सोचते हैं, क्या नाम है आपका?
सनावी भगत मैंने एक बार वंदे भारत में ट्रैवल कर चुकी हूँ। वहाँ का जैसे कि आजकल हम लग्जरी की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं तो ये ट्रेन भी उस बात का ध्यान रख के जिन लोगों ने इसको डिज़ाइन किया है मैं उनको भी thanks बोलना चाहूँगी। और दूसरी बात जब मैंने वहाँ पे ट्रैवल किया तो वहाँ पे जो लोग थे जो स्टाफ था वो बहुत ज़्यादा केयरिंग था। और साथ में लोगों को एंटरटेन करने के लिए उन लोगों ने वीआर का भी इस्तेमाल किया। वह हर किसी को टेम्पलेट देते थे और वह वीआर का उपयोग भी कर सकते थे।
वीआर का भी इस्तेमाल आपने किया। आपको कोई सुझाव देना है रेल मंत्री को कि इसमें कुछ और सुधार होने चाहिए?
मुझे ये डेवलपमेंट जो है बहुत अच्छी लगी कि इन्होंने इतने अच्छे से डेवलप किया है तो इसलिए मेरे पास तो कोई शिकायत नहीं है।
आप कुछ बोलना चाह रहे हैं मुझे लग रहा है, आप आगे आइए। बेटा क्या नाम है आपका?
प्राची शर्मा।
प्राची, आपने ट्रेवल किया?
नहीं, मैंने कभी नहीं किया। मैं मॉडल देख रही हूँ, बट मॉडल देख के मुझे लग रहा है कि मेरे को जल्दी से जल्दी वंदे भारत में ट्रैवल करना चाहिए क्योंकि ये बहुत अच्छी ट्रेन है। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें हाइजीन बहुत सही है और वॉशरूम्स जहाँ सबको ज़रूरी होता है कि रेलवेज़ में जाएँ तो वॉशरूम ज़रूरी होता है, तो वॉशरूम भी बहुत वेल क्लीन है एंड हाइजीन का पूरा ध्यान है।
पूरा ध्यान रखा गया है हर चीज़ का। आप भी बोलना चाह रहे हैं कुछ? क्या नाम है बेटा आपका?
हिताइशी।
आप कहाँ से हैं और किस क्लास में हैं?
मैं टेंथ में हूँ और इन दिल्ली से ही हूँ। तो I guess बहुत अच्छा है और एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है यहाँ का। देखा है टेक्नोलॉजी कैसी है, पहली बार मॉडल देखा है तो अब मन कर रहा है कि ट्रैवल करना पड़ेगा, जल्दी एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा।
तो यहाँ पर आप समझिए, ये जो कवायद है वो कहीं ना कहीं बच्चों के बीच में वंदे भारत ट्रेन को लोकप्रिय बनाना, क्योंकि जब बच्चों की हम बात करते हैं तो देश का भविष्य है। और इस समय की अगर हम बात करें तो देश के अंदर सबसे ज़्यादा युवा हैं दुनिया भर के मुकाबले। तो सबसे ज़्यादा युवा हैं, देश की एक एस्पिरेशन है कि कहीं ना कहीं भारत को सुपर पावर होना चाहिए। तो सुपर पावर के लिए चीज़ें जो ज़रूरी होती हैं उसमें हम कह सकते हैं बुलेट ट्रेन भी है, साथ ही साथ और चीज़ें भी हैं। तो कहीं ना कहीं रेलवे का जो यह विकास है वो एक रास्ता दिखा रहा है। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NEWS STATION, दिल्ली।